हाई गाईज वेकम बैक तो मैं चानल मैं नीम इस प्रिया दोकरा और आम बैक अगीन विडियो आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रवाइट करने वाली हूँ गूगल की तरफ से एक हैश कोड कॉंपेटिशन नाम का इवेंट होने वाला है उसकी डीटेल्स अगर आप उन लोगों में से हैं जिसको थोड़ी सी भी प्रोग्रामिंग आती है या आपने प्रोग्रामिंग पहले सीख के रखी है तो आपको वो चीज यहाँ पे बहुत काम आने वाली है इस कॉंपेटिशन में पार्टिसिपेट करने पे बहुत अच्छे अच्छे प्रा अगर थर्ड विनर की बात की जाए तो आपको यहाँ पे थाउजन डॉलर दिये जा रहे है अगर इंडिन करन्सी के हिसाब से देखे जाए तो आपको यहाँ पे 72,000 रुपीज जो है उसके आसपास प्राइज मनी यहाँ पे आफर किया जाएगा यही नहीं साथ में आपको बहुत अच्छे अच्छे गुडीज यहाँ पे मिलने वाले हैं सर्टिफिकेट्स आपको गूगल की तरफ से मिलने वाले हैं तो इसी इवेंट के बारे में कौन एलिजिबल है कैसे अपलाई कर सकते हैं कैसा इवेंट है वो सारी डीटेल्स मैं आज आपको इस वीडियो मे के वीडियो में आज में आज वीड इंवाले हैं से मश्यान आपको अश्याच्छ आपको कि अन छी अडिब कर दार देर्फ और गुड़े हैं कर दो इस का लिंक आपको मेरि दिस्क्रिप्शन पर मिल जाएका जहां पे क्लिक करते ही आप इस प्लाटफॉम पर पहुँख प जहां पर आपको Google Hash Code 2021 के बारे में सारी इंफरमेशन नल जाएगी सो यह इवेंट Google की तरफ से और इवेंट वर्चॉली होने वाला है द्यू तो दिस COVID-19 इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो लोग जो की student है या college going है या working professional है अगर आपको यहां पर coding आती है आप इस इवेंट में participate कर सकते हैं और इस इवेंट में participate करने पर आपको बहुत फायदा होने वाले हैं यहां पर coding competition होने वाला है round 1 में basically 2 rounds होंगे जिसमें round 1 में आपका coding competition होगा और second round में आपके पास यहां पर जो है वो world level के coders मिलके एक competition होने वाला है जो की basically google के किसी office में होता है last time यह island में हुआ था बट इस बार due to this covid-19 यह virtually होने वाला है सारी details में आपको देने वाली हूँ सबसे पहले चलते हैं इसके about section में क्या होता है hash code तो आप यहां पर देख सकते हैं कि hash code के बारे में लिखा गया है team based programming competition है जिसका नाम hash code रखा गया है यहां पर आप अपने skills को share कर सकते हैं other coders के साथ interact कर सकते हैं connect कर सकते हैं और अपनी problems को एक दूसरे के साथ share कर सकते हैं और basically आपको यहां पर चोटे-चोटे google के coding challenges दिये जाते हैं जो कि आपको यहां पर perform करने होते हैं और उनमें perform करके आप यहां पर इनके levels clear कर सकते हैं कि मैंने आपको बताया दो यहां पर round रहते हैं round 1 और round 2 तो आपको यहां पर जो है वो task दिये जाते हैं उन task को complete करके आप further next round में पहुँच सकते हैं अब बात करते हैं कि यहां पर schedule के रहने वाला है कि अब जैसे आप यहां पर registration कर सकते हैं तो registration मैं आपको बता दूँ, यहां पे आप दो तरीके से कर सकते हैं, इधर आप individually register कर सकते हैं, इधर आप team के तुरू register कर सकते हैं, जिसको hubs भी कहा चाता है, तो अगर आप यहाँ पे इंडिविजुली रेजिस्टर करना चाहते हैं तो रेजिस्ट्रेशन आपकी ओपन होने वाली है जानवरी 7, 2021 से अगर आप टीम में रेजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहते हूं और आपकी पे डिविजुली रेजिस्टर करना चाहते हैं तर अब आपको यहाँ पे टाइम दिया गया है अब बात करते हैं कि नेक्स्ट हैंपर आप्शन क्या है हमारे पास so next हमारे पास option जो दिया गया है that is hubs so hubs में क्या होता है कि आप अपनी teams के साथ participate करते है और आप कहीं से भी virtually यह जैसे यह event होने वाला है so your team can participate from anywhere और आप अपने computer यहाँ पर यूज़ कर सकते है अपना internet connection यहाँ पर यूज़ कर सकते है और आपकी team जो है वो virtually इसमें participate करेगी so इसे hub बोला जाता है list of hubs आप देख सकते हैं कितने हैं यहाँ पर so currently इनके पास 181 hubs है across 51 countries अब बात करते हैं हमारे main important section की which is rules अब rules क्या रहने वाले हैं यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहते हूँ कि team की requirements कै रहेगी so team की requirements आपको यहाँ पर बता दी गई है कि एक team में maximum आपके पास जो है 2, 3 और 4 members ही हो सकते हैं जो कि यहाँ पर hubs के लिए बताए गए हैं इधर आप यहाँ पर individually apply कर सकते हैं या तो आप यहाँ पर team के लिए 2, 3 या maximum 4 members apply कर सकते हैं एज क्या होनी चाहिए team members की तो age जो है यहाँ पर बताएगी है कि at least you should be 18 years old तो at least आपके पास जो है यहाँ पर 18 years का criteria रखा गया है कि अगर आप team में apply कर रहे हैं तो team members की आप age देख लीजे कि minimum age उनकी 18 years होनी चाहिए हम बात करते हैं कि registration कैसे कर सकते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि registration आपकी January 7, 2021 से start हो चुकी है और यह खतम होने वाली है February 22, 2021 पे content structure की अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया दो rounds में आपका यह contest होने वाला है जिसमें first round है आपका online qualification यहाँ पे आपके पास जो है वो coding task दिये जाएंगे जो कि होने वाला है आपका February 25, 2021 पे यहाँ पे date भी mention की गई है, time भी mention किया गया है make sure कि आप इस time को Indian time के according convert कर लीजे और फिर अपना time यहाँ पे आपको पता चल जाएगा all the participants जब आप इसके लिए register कर देते हैं तो एक दो दिन पहले आपको Google की तरफ से mail provide कर दी जाती है जिसमें आपके date और time जो है वो सारा mentioned होता है फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि in case अगर Google की तरफ से कोई date postpone हो गई या कोई information अगर आपको मिलेगी वो आपको mail के दुरू ही मिलने वाली है एक और चीज़ में आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ जैसे आप round 1 यहाँ पे clear कर लेते हैं उसके बाद आपको second round में जो है वो level up कर दिया जाता है और second round जो आपका यहाँ पे होता है that is world finals so world finals आपका यहाँ पे होने वाला है जिसमें world के जितने भी coders हैं जो कि इस contest में participate कर रहे हैं और उन्होंने contest का level 1 जो है वो clear कर लिया है so वो यहाँ पे participate करेंगे तो world finals जो है वो आपको होने वाला है यहाँ पे Saturday April 24th 2021 so यहाँ पे date और timing यहाँ पे बता दी गई है कब होने वाला है और यह जो आपका contest है यहाँ पे virtually होने वाला है so पहले यह contest में क्या होता था कि आपका जो है first level वो online होता था और second level आपका किसी particular location पे आपको बुलाया जाता था but due to this COVID-19 and this pandemic आपका जो यह second level है यह भी आपका virtually होने वाला है अब बात करते हैं कि किस तरह की problems आपके पास आ सकती है so आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर कोई competition से related problem है clarification कोई करनी है कोई resources चाहिए तो वो सारी चीज़ें आपके पास यहाँ पे summary लिकी गई है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते है time limit क्या होगी, submission कैसे करनी है क्या source code यूज करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे already mentioned है, इसका link मैं आपके लिए description में provide कर दूँगी judging and scoring भी यहाँ पे बताया गया है कि कौन judge रहेगा, किस तरह से jury select होगी उनके क्या rules होगे, क्या terms and conditions होगी सारी चीज़ें यहाँ पे mentioned है वो भी चीज़ आप यहाँ पे बढ़ सकते हैं अब बात करते हैं कि हमारे पास यहाँ पे prices और price winners कैसे रहने वाले हैं तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ जैसे कि मैंने आपको वीडियो के starting में बताया था first place वालों को यहाँ पे 4,000 USD यहाँ पे जो है वो pay किया जाएंगे which is approximately equal to 1,2,92,000 तो वो आपका यहाँ पे first place, first winners का price money रहने वाला है second place और third place के भी आप देख सकते हैं $1,000 and $1,000 आपको यहाँ पे मिलने वाला है यही नहीं और भी आपके पास यहाँ पे goodies मिलने वाली है goodies में आप जैसे कि जानते हैं Google की तरफ से आपको t-shirt, stickers यह सारी चीज़ें आपको offer कर दी जाएंगी अब बात करते हैं कि हम यहाँ पे sign up या account कैसे create कर सकते हैं तो उपर ही आपके पास sign in का option दिया गया था यहाँ पे आप अपनी Google की यह Gmail की ID के साथ login कर सकते हैं या sign up कर सकते हैं अगर आपको already account है तो आप login कीजे मेरा account नहीं था तो मैं आप अपनी profile क्रिएट कर रही हूँ आप देख सकते हैं आपकी information जो यहाँ पे मांगी जा रही है that is your nickname आप यहाँ पे कोई भी अपना nickname select कर सकते हैं so उसके बाद आपकी जो information यहाँ पे मांगी जा रही है that is your location so location आप यहाँ पे select कर सकते हैं यहाँ पे countries दी गई है so में दी location है इंडिया मैं यहाँ पे select कर रही हूँ then after आप देख सकते हैं आपके पास your personal information पूछी करी है your first name, your last name, your location so location यहाँ पे हम फिर से select कर लेते हैं हमारी इंडिया उसके बाद आपके पास यहाँ पे जो आप से पूछा जा रहा है that is your consent तो आप अपनी information गूगल के साथ share करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं yes आप कर सकते हैं so उसके बाद आपकी यहाँ पे gender जो है वो identity पूछी जारी है उसके बाद आपके पास यहाँ पे next चीज पूछी जारी है consent to provide google with information about my race ethnicity for the purpose of helping google understand the diversity यहाँ पे Asian select कर सकते हैं next आप से option पूछा जारा है your preferred coding language तो आप यहाँ पे select कर सकते हैं next आप से option जो पूछा जारा है your professional status तो यहाँ पे आप student है professional है या आप answer नहीं देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे decline भी कर सकते हैं you and google आप यहाँ पे आपकी और google की तरफ से जो भी terms and conditions होगी वो आप यहाँ पे accept कर सकते हैं तो अगर आपको यह नहीं fill out करना तो यह सारा optional है process तो आप इसमें क्या कर सकते हैं इसको छोड़ भी सकते हैं next आपके पास prices का option आ रहा है we will need your address to send you prices तो आपके यहाँ पे क्या कर सकते हैं I would like to receive google prices if eligible yes कर दीजे name आपको यहाँ पे अपना address line जो है वो सारी fill out करनी है state, province, city, postal code वो सारी चीज़े आप यहाँ पे जो है वो लिख सकते हैं और साथी में अगर आप यहाँ पे goodies के लिए eligible होते हैं so t-shirt size अगर आप पूचा गया है यह भी आप यहाँ पे mention कर सकते हैं next आपके पास जो है last option है coding competition terms I am at least 16 years old जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके पास यहाँ पे criteria दिया गया था so आप यहाँ पे check box पे click कर दीजे कि हाँ मैं 16 years से above हूँ and आप इनकी terms and conditions के साथ भी agree करते हैं और इसी तरह से इन information को provide करके आप यहाँ पे अपना account जो है वो create कर सकते हैं याद रखे हैं आपके application यहाँ पे start होने वाली है 7th of January से so मैं आपको यह बोलूँगी आप यहाँ पे जल्दी से अपनी application ज़रूर fill out कर लीजेगा और अगर आप team में apply करना चाहते हैं so वो तो यहाँ पे open होई चुकी है और link आपको सारे description में मिल जाएंगे so आज की वीडियो में बस इतना ही I hope आपको वीडियो से hash code के बारे में सारी information मिल गी है और in case अगर आपको कुछ समझ नहीं आया है या कोई आपको information additional चाहिए so आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं either आप मेरे telegram channel को और मेरे whatsapp group को join कर सकते हैं so आज की वीडियो में बस इतना ही that's it for today thank you so much have a good day